Hello everyone, तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक और alpha hydrogen containing carbon compound की reaction और हमने example के लिए लिया है ethanol और इसके पास alpha hydrogen carbon है यहाँ पे लिखा हुआ है ठीक है कि यह हमारा alpha carbon है लेकिन हम reaction जिसके साथ करा रहे हैं उसके पास में कोई भी alpha hydrogen नहीं है ठीक है अब alpha carbon तो है लेकिन alpha carbon पे alpha hydrogen नहीं है ठीक है तो जब हम ऐसे reactions करते हैं तो जो भी हमारा carbon ion source है क्योंकि हमने इस risk reaction mechanism के बारे में आल्लेटी डिसकस किया है कि one will act as a carbon ion source और carbon ion generate होगा तो इससे हमारा H निकलेगा और इससे हमारा यह मतलब यहाँ पे हमारी condensation होगी और 3 hydroxy 3 phenyl propanol बनेगा ठीक है इस तरह की reactions को हम बोलते हैं तो यह depend करती है इसमें जो main important चीज़ क्या है कि reactions of carbon compound containing alpha hydrogens with reactions of carbon compound containing no alpha hydrogens तो इसमें यह main चीज़ है और जिसके पास भी alpha hydrogens है वही carbon ion की तरह काम करेगा तो इसमें mechanism के बारे में मैं already discuss कर चुका हूँ तो simple इसका mechanism जो है बिलकुल aldol की तरह होगा ठीक है aldol reaction की तरह तो एक example हमने देख लिया जब ethanol को benjaldihyde से condense किया दूसरा हमने देख लिया propanone को जब benjaldihyde के साथ condense किया ठीक है अब जरूरी नहीं है कि यह मतलब मतलब इस बहुत varieties of systems में इसके साथ reactions possible है तो benjaldihyde अब ने ले लिया अब हमने ले लिया citophenone तो भी हमारा beta hydroxy ketone बनेगा और अगर हम heat करेंगे तो हमारा alpha beta unsaturated aryl ketones बनेगे एक और इसके famous reactions है इनको बोलते हैं ferons जब यह इनकी reactions इसके साथ होती है और heat करते हैं को heating मलब यहाँ पर heating का मतलब है 25 degree Celsius तक लिखे जाना तो alpha beta conjugated systems बनते हैं ठीक है reaction mechanism के बारे में हम discuss नहीं करेंगे व्यूंकि हमने अल्रेडि अल्डोल्ड के ततार इसका कर सकता है तो claims in skimmelit जो reaction है वो एक और name reaction है जिसमें एक compound है जिसके पास alpha hydrogens है something like this और एक जिसके पास कोई भी alpha hydrogens नहीं है name क्या है reaction का planson smith reaction तो I hope आपको ये video पसंद आए like करें subscribe करें और share करें हमारी videos और हम मतलब मैं पूरी कुशिश कर रहा हूं कि जितना हो सके उत्ते ज्यादा videos पराने की कुशिश करूं तो देखते रहे है हमारे channel thank you for watching our videos अपते प्रियिव स्वीळड़ रहो तोॉड़्यदस आख़गा दो ये कि नहीं है है agem